क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखो, two sine square thirty degree into tan sixty degree minus cos square sixty degree into sec thirty degree, sec square thirty degree. तो यहाँ देखिए इस साइन स्क्वायर थर्टी डिग्री का, यहाँ समझिए इस चीज़ को कि sine square thirty degree means sine thirty का स्क्वायर होता है, ठीक है ना, बहुत कॉमन सी बात है। तो ये हो गया टू साइन थर्टी का square into tan sixty minus three cos sixty का स्क्वायर इंटू सेक थर्टी का स्क्वायर। आप ये स्टेप जंप भी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू डाल देंगे, टू साइन थर्टी कितना होता है, वन बाई टू होता है, तो वन बाई टू का स्क्वायर इंटू टेन सिक्सटी आपका रूट थ्री होता है, माइनस थ्री इंटू कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है वन बाई टू का स्क्वायर इंटू सेक थर्टी। देखो cos thirty root three by two होता है तो sec thirty two by root three हो जाएगा का होल स्क्वायर। अब इसको हम सॉल्व कर देंगे, ये हो गया two into one by two का square is one by four into root three, ठीक है, माइनस ये हो जाएगा three into one by two का square is one by four into two by root three का स्क्वायर इज फोर बाई थ्री। अब हम जहाँ पे सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल है वहाँ सिंप्लीफाई कर लेंगे। ये हो गया टू से कैंसिल, ये थ्री से थ्री कैंसिल, फोर से फोर कैंसिल, यहाँ बच गया आपका रूट थ्री बाई टू और यहाँ पे बचा आपका सिर्फ वन। अब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, तो सिंप्लीफाई कैसे करते हैं, डिनोमिनेटर सेम करके सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ वन अपॉन वन है, इसको रूट सॉरी टू से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हमने मल्टीप्लाई कर दिया, तो अब ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा root three by two minus one sorry two by two, ठीक है। फाइनली ये कितना हो गया, root three minus two upon नीचे में टू। यहाँ रेशनलाइजेशन की जरूरत नहीं है चूंकि डिनोमिनेटर में रूट नहीं है। ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया।
क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, कोसेक स्क्वायर थर्टी डिग्री, तो इसको हम लिख सकते हैं ना कोसेक थर्टी डिग्री का square into sine square forty five को हम लिख सकते हैं ना साइन फोर्टी फाइव डिग्री का स्क्वायर माइनस इसको हम लिख सकते हैं ना सेक सिक्सटी डिग्री का स्क्वायर, राइट। अब इनकी वैल्यू डाल देंगे, cosec thirty degree, sine thirty one by two होता है तो कोसेक थर्टी टू का स्क्वायर हो जाएगा into sine forty five one by root two होता है, तो ये हो गया वन बाई रूट टू का square minus sec sixty, cos sixty आपका वन बाई टू होता है तो सेक सिक्सटी इज जस्ट टू। यहाँ पे सिंप्लीफाई कर लेते हैं, टू का square four into one by root two का square is one by root two का स्क्वायर इज टू, ये एक साथ सिंप्लीफाई होगा, ये ध्यान रखिएगा ये एक साथ था, माइनस टू का स्क्वायर इज फोर। तो ये हो गया आपका, इसको इससे सिंप्लीफाई कर दो तो यहां पे सिर्फ two minus four, two minus four is only minus two. ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो, ये है आपका tan sixty into cosec square forty five को हम लिख सकते हैं कोसेक 45 डिग्री का square plus sec square 60 degree को हम लिखेंगे सेक 60 का स्क्वायर इंटू टेन 45, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे। टेन 60 डिग्री की वैल्यू होती है root three into cosec 45, sine 45 one by root two होता है तो कोसेक 45 भी उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर प्लस साइन ये आ गया। सेक 60, कॉस 60 आपका वन बाई टू होता है तो सेक 60 टू का स्क्वायर इंटू टेन 45 डिग्री की वैल्यू वन हो गई। ये एक साथ सिंप्लीफाई करना है और इसको एक साथ हमें सिंप्लीफाई करना है। ये हो गया थ्री इंटू रूट टू का स्क्वायर इज टू, ये रूट थ्री है सॉरी, प्लस यहाँ टू का स्क्वायर इज फोर इंटू वन, तो ये हमारा हो गया टू रूट थ्री प्लस फोर। ये नंबर हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म में है क्योंकि ये एक इरेशनल नंबर है और एक रैशनल नंबर है। इरेशनल नंबर कभी भी रेशनल नंबर के साथ ऐड नहीं होते हैं, सब्ट्रैक्ट नहीं होते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए ये आंसर हमारा फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। फोर्थ पार्ट देखो, ये है आपका फोर कॉट स्क्वायर 45 डिग्री, तो इसको मैं लिख सकता हूं कॉट 45 डिग्री का स्क्वायर माइनस इसको मैं लिख सकता हूं सिक्स सेक सिक्सटी का होल स्क्वायर प्लस इसको लिख सकता हूं साइन 60 डिग्री का होल स्क्वायर प्लस इसको लिख सकता हूं मैं कॉस 90 डिग्री का होल स्क्वायर। अब इनकी वैल्यू हम डाल देंगे, तो यहां देखिए ये हो गया आपका फोर इंटू कॉट 45 आपका वन होता है तो वन का स्क्वायर, ध्यान रखिएगा ये एक साथ सिंप्लीफाई होगा, माइनस सेक 60, कॉस 60 आपका वन बाई टू होता है तो सेक 60 आपका कितना होगा, जस्ट टू होगा, टू का स्क्वायर प्लस यहां देखिए साइन 60, साइन 60 रूट थ्री बाई टू होता है तो रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर प्लस कॉस 90, कॉस 90 की वैल्यू वन होती है, सॉरी कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है तो ये जीरो का स्क्वायर। सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको, फोर इंटू वन का स्क्वायर वन ही हुआ तो four into one is four minus two का square is four plus root three by two का स्क्वायर तो रूट थ्री का स्क्वायर इज थ्री अपॉन टू का स्क्वायर इज फोर और ये प्लस जीरो, तो ये फोर तो कैंसिल ही हो गया और ये जीरो मीन्स नथिंग, तो your answer is three by four for this question, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, ये थ्री कॉस स्क्वायर थर्टी है तो इसको मैं लिख दूं ना कॉस थर्टी का square plus sec square thirty degree को लिख दूं सेक थर्टी का स्क्वायर प्लस ये तो टू कॉस जीरो डिग्री है, सिंपली इसको ऐसे ही रहने दो, बाकी को सभी को सिंपली वैसे ही रहने दो। इधर टेन सिक्सटी का होल स्क्वायर हो गया। अब देखो ये थ्री कॉस थर्टी कितना होता है, cos thirty root three by two होता है, तो ये हो गया आपका रूट थ्री अपॉन टू का स्क्वायर, और ध्यान रखिएगा ये एक साथ सिंप्लीफाई होंगे, plus sec thirty, cos thirty जो होता है रूट थ्री बाई टू होता है, तो सेक थर्टी आपका टू अपॉन रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, plus two cos zero degree one होता है, plus three sine ninety degree, sine ninety degree की भी वैल्यू वन होती है, माइनस टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू रूट थ्री होती है। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे तो ये हो गया थ्री इंटू रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और टू का स्क्वायर फोर, प्लस इधर हो जाएगा टू का स्क्वायर इज फोर और रूट थ्री का square is three, plus two into one is two, three into one is three and minus root three का स्क्वायर इज दिस वन। तो यहां पे ऐसा करता हूं मैं, इस थ्री को तो कैंसिल कर देता हूं, इधर क्या हो गया आपका nine upon four plus four upon three और यहां पे एक टू बच गया, ठीक है। तो देखो टू का डेनोमिनेटर क्या है, टू का डेनोमिनेटर वन है और फोर और थ्री का एलसीएम कितना होगा, फोर थ्री और वन का एलसीएम ट्वेल्व होगा, तो ट्वेल्व होगा तो यहाँ थ्री से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ भी थ्री से करेंगे, यहाँ फोर से तो यहाँ भी फोर से, और यहाँ पे आपको ट्वेल्व से करना होगा तो ये भी ट्वेल्व से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो अब ये हो गया आपका नाइन थ्री जा twenty seven upon twelve plus four four जा sixteen upon twelve plus twelve two जा ट्वेंटी फोर अपॉन ट्वेल्व। इसको ऐड कर लेते हैं, सिक्सटी सेवन अपॉन ट्वेल्व इस क्वेश्चन का आपका आंसर हुआ।